हाई कोट में हिरन शिकार मामले में सुनवाई हुए फिल मभीनेता सैफ अली खान, सोनाली बेंद्रे, नीलम, तब्बू और एक स्थाने निवासे दोशियन सिंग को बरी करने के खिलाफ राजसरकार के द्वारा दायर लीव टू अपील पर हाई कोट के नियाधीश जस्टिस मरोज कुमार गर की अदालत में सुनवाई हुई सुनवाई के दुरान सैफ तब्बू और नीलम के अधिवक्ता के के व्यास में नियायले से समय देने की मांग की जिस पर नियायले की ने उनकी मांग को स्विकार करते हुए अब इस मामले के सुनवाई 30 मार्श को निधारि नियादी पतेसरी मनोज कुमार गर्ग की अधलत में सुषिबर्थी, हम इसके आगा में सुनोया 30 मार्श में इस पर अभी उप्टू सहफ अली और लीलम की होड़ से अधिवक्ता के दौारा दिलन किया गया है, आज उनके सीनियर है रोगेर्ट की उपस्थित में है, इसलिए आधा में सीफिव गर्ष करना चाता है, जिस पर माने नियादी पतेसरी मनोज कुमार गर्ग के दौआरा राज सब्टार की होड़ से लक्स्मंग गैलोद लक्समंसोलंकी वा परिवादी की होड़ से में उपसीत था, जिस पर सभी की पक्सों को सुनने के परसाथ उनोंने 30 मार्च की 30 मार्च 2020 की तारी की गड़ की है